Are also doors and windows in the room. Her room का एक अलग ही उपयोग है, एक अलग तरह से हम लोग हर रूम को यूज़ करते हैं। कुछ घरों, एक हाउस में किचन को खाना पकाने के लिए यूज़ करते हैं, ड्राइंग रूम में अपने गेस्ट के साथ रह बातें चीत, गेस्ट के साथ मिलने, बातचीत करने में, या फिर टीवी देखने में, एंजॉय करने में यूज़ करते हैं, के लिए यूज़ करते हैं। स्टडी रूम में हम लोग पढ़ाई करते हैं, किचन में मम्मी लोग खाना बनाती है, है ना। बाथरूम में हम लोग अपना वॉशरूम का यूज़ करते हैं, स्टडी रूम में बच्चे पढ़ाई कर लेते हैं, डाइनिंग रूम में हम लोग बैठ के खाना खा लेते हैं। फिर कीपिंग अ हाउस क्लीन, हमें घर को साफ रखना चाहिए। जो घर में हम रहते हैं, जो घर हमारे लिए इतना ज़रूरी है, क्या उसको हम गंदा छोड़ देंगे? नहीं, हमें अपने घर को साफ रखना चाहिए। We must keep our house clean, हमें अपने घर को ज़रूर साफ रखना चाहिए, वो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। We should dust our house every day to keep our insects, हमें डेली अपने घर को साफ़ करना चाहिए, धूल झाड़ना चाहिए ताकि इनमें कीड़े नहीं लगे, कीड़े नहीं आए। Also clean our house with water weekly, और अपने घर को पानी से भी साफ़ करना चाहिए सप्ताह में कम से कम एक बार। We should remove का webs with from our house, हमें जो मकड़ का, मकड़े का जाला वाला कहीं लग जाता है तो उन सबको साफ़ करते रहना चाहिए। We should also clean the surrounding of our house, और हमें अपने घर के आसपास जो चारों तरफ होता है इसको भी साफ रखना, यानी कि घर साफ रखे और घर के बाहर से गंदा है नहीं, घर के बाहर से भी घर को साफ रखना चाहिए, तभी हम सेफ रहेंगे। We must empty and clean dustbin regularly, और हमें जो है अपना जो डस्टबिन होता है, कचरा होता है, उसको रेगुलरली साफ रखना चाहिए। भी जैसे ही उसमें गंदा देख डेली उसको बदलते रहना चाहिए, डेली उसको साफ करके उसका कचरा बाहर डस्टबिन को फेंक कर डस्टबिन साफ करके रख देना चाहिए। ठीक है, अब आते हैं हम लोग वर्ड मीनिंग्स पे। हाउस, हाउस मीन्स क्या होता है? घर। डस्ट, डस्ट मीन्स धूल। रूफ, रूफ मीन्स छत। स्लोपिंग, स्लोपिंग मीन्स ढालू। इंसेक्ट, इंसेक्ट मीन्स कीड़े। एम्प्टी, एम्प्टी मीन्स खाली। ये सब हमारा क्वेश्चन आंसर हो गया। इधर हमारा टाइप्स ऑफ हाउस हो गया। ठीक है, ये तुम लोग अपने कॉपीज में नोट डाउन कर लो। ठीक है, उसके बाद मैं क्वेश्चन आंसर करवा लेती हूँ।
Come to the question answer section. What things are used in making a pakka house? हमें क्या चाहिए पक्का हाउस बनाने के लिए? Pakka house are built of bricks, sand, cement, steel and chalk, stone chips. ईंट, बालू, सीमेंट, स्टील, इन सबसे बनता है पक्का हाउस। ये हम सब हमें पक्का हाउस बनाने के लिए चाहिए। What is a stilt house? How is it made? Stilt house क्या है और ये किससे बनता है? The houses built on high bamboo poles are called stilt house. जो जैसा तुम लोग को पढ़ाए थे कि जो बैम्बू होता है, बड़ा बड़ा बैम्बू के स्ट्रॉन्ग बैम्बूज के ऊपर घर बनता है जो कि स्लोप्स में होता है, ये स्टिल्ट हाउस होता है। How is it made? ये किससे बनता, ये कैसे बनता है? It is made on high bamboo poles, क्योंकि ये हाई बैम्बू पोल्स पर बनता है इसीलिए इसको स्टिल्ट हाउस बोलते हैं। How and where are igloo made? Igloos are made up of ice and in cold places. Igloo कहाँ रहता है? इग्लू बर्फ का बना हुआ घर रहता है और ये बहुत ठंड जिस जहाँ पड़ती है, जहाँ बर्फ रहती है वहीं ना बर्फ का घर बन पाएगा, बर्फ का ईटा से। Where do we sit and talk in our guest to our guest? हम कहाँ पर बैठकर अपने मेहमानों से, अतिथियों से बात कर सकते हैं? We sit and talk to our guest in the drawing room. हम ड्राइंग रूम में अपने गेस्ट को, अपने अतिथि से मिलकर वहाँ बात बैठ कर बातें कर सकते हैं। How do we clean our house? We should dust our house every day. We should remove cobwebs from house. We must empty and clean dustbins regularly. हमें डेली झाड़ना चाहिए घर को, डस्ट झाड़ना चाहिए, धूल झाड़ना चाहिए। हमें उसमें जो मकड़ के जाले वाले लगते हैं वो सब अपने घर से निकाल लेना चाहिए। और जो डस्टबिन होता है, जो कचरे का डब्बा होता है, उसको हम डेली साफ करना चाहिए, डेली धोना चाहिए। ठीक है, ये सब क्वेश्चंस है, ये सब तो अपने कॉपीज में कर लेना। ठीक है, अगर कहीं कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट करना, लिखना। ठीक है, थैंक यू. कहाँ गया मेरा?